खबिर मिर्जापूर से है मिर्जापूर जीला मंडली अस्पताल में मरीजों को उनके हाल पर छोड़ दिया गया था बताया जाता है कि मुखे मंतरी के आगमन होते ही पूरे अस्पताल में चाक चौकस बड़ी तेज कर दिया गया था और जो जहां था वही रुख जाए ऐसा अलाधिकारियों से पुलिस कर्मियों को निर्देशित किया गया एक मरीज को साड़े दस बजे तक एकसरे करा ना था मरीज अपने दर्द से करा रहा था पर मजबूर और लाचार मरीज का परिजन आखिरकार आखिर करे तो करे क्या एक तरफ उसके घर के सदसे का दर्द के मारे जान जा रही थी दूसरा मुख्यमंतरी साहब आये हैं जो जहां है वही रहे आदे घंटे पहले से ही फरमान जारी हो गया था इस आदेश को सर आँखों कर लेते हुए आला अधिकारी बड़े ही सक्रियता से लग गया थे काश की अधिकारी उनके और भी कलन्यार कारी निर्देशों का पालन करते तो शायद इस आदे घंटे से भी अधिक समय तक रोक कर रखते तो मलाल ना होता आखिर सुबे के मुख्यमंतरी साहब को इस बात का पता क्यों नहीं लगता कि जिनके बदावलत वह आज इस जन द्वारा बताया गया कि प्रशासन ने मुख्यमंतरी के आने से रास्ते को रोक रखा है जब मुख्यमंतरी चले जाएंगे तब रास्ता खुलेगा मिर्जपूर से हमारे समद आता सुनीर कुमार को शहाकिर पूर करने वाला हूं क्या समस्या अब इदा जा रहे थे हाट की पैसेंट है और यह विकलांग भी है गुंगी यह बहरी भी है जिना हो सका मैंने इलाज किया कहीं से मुझे कोई ब्युश्पा नहीं हुआ ना कोई पसासन सब्सक्राइब हुआ है आइसमान कार्ड के लिए मैंने अब कहां लेकर जा रहे हैं तो अभी आप जा नहीं पा रहे हैं क्यों जाने नहीं पा रहे हैं वजह है रही है मुखमंत्री मोहदे आए हुए है इसलिए नहीं जाना जाना मुखमंत्री चले जाएंगे तो आप जाएंगे तो आप जाएंगे